Hello everyone, welcome back in our channel. दोस्तों आप सभी का स्वागत है, मैं हूं कपिल। तो दोस्तों हंड्रेड क्वेश्चंस की हम सीरीज़ कर रहे हैं जो लास्ट ईयर TET EXAM में मैथ क्वेश्चंस आपसे पूछे गए थे, उसी सीरीज़ में हमारा क्वेश्चन नंबर 23 आज हम करेंगे। इससे पहले मैं 22 क्वेश्चंस का वीडियो मैं पहले ही अपलोड कर चुका हूं, आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हो। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 23 आपका ये रहा, तो सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन है हमारा दोस्तों, संख्या थ्री का पावर 98 ओके को फाइव से भाग देने पर शेषफल क्या आता है वो आपको बताना है। ओके, एक नंबर दे रखा है थ्री की पावर 98, आपको इस नंबर को फाइव से डिवाइड करना है और ये बताना आपका रिमाइंडर क्या आएगा। ये क्वेश्चंस आपसे ना रीट 2016 फरवरी में आपसे पूछा गया था। चार ऑप्शन आपके ये रहे, फर्स्ट है one two three four. Okay, तो चलिए देखते हैं हम कैसे सॉल्व करेंगे, इसका आंसर क्या आएगा। इससे पहले मैंने एक वीडियो अपने चैनल पे पोस्ट किया, उसमें क्या है दोनों ऑड इवन पावर वाले दोनों ही मैंने कॉन्सेप्ट आपको समझाया, आप जाकर उसको चेक कर सकते हो। ओके, चलिए इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। तो जो आपको गिवन पार्ट है वो आप देख लो, थ्री की पावर नाइन्टी एट जो नंबर गिवन है उसको आप यहाँ नोट कर लो। ओके ना, अब आपको क्या चेक करना है, जो गिवन नंबर है उसका पावर 98 वो हमारा क्या है, इवन नंबर है। ओके, अगर ऑड होता तो मैं ऑड को चेक करता, वो कॉन्सेप्ट आप समझ लेना, वीडियो दोनों का पड़ा हुआ है, बट ये क्वेश्चन मेरा इवन पावर के लिए 98, 98 क्या होता है मेरा इवन नंबर होता है। अब कुछ नहीं करना आपको, करना क्या है, जो नंबर दे रखा है ना थ्री का पावर 98, अब इसको टू से स्टार्ट करो आप, थ्री की पावर टू रखो, इवन है तो इवन पावर हमें रखते चलना है। थ्री का पावर टू कितना होता है नाइन। ओके, अब जो रिजल्ट आया उसे आप फाइव से डिवाइड करो। ओके, फाइव से हम डिवाइड कर सकते हैं ना, अब फाइव से डिवाइड करो, फाइव और नाइन, फाइव बन जा फाइव। जब आप इसे माइनस करोगे तो आपके रिमाइंडर कितना आ गया फोर। और आप अपना ऑप्शन चेक कर लो, कितना सिंपल है ना। तो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन था वो हमारा डी हो चुका है। ओके, अगर मेरा थ्री की पावर टू रखने पर मेरा मान लो सपोज करो फाइव से छोटा आ जाता तो मैं फिर पावर फोर रखता, इवन ही रखते चलेंगे पावर इवन, अगर पावर गिवन होता तो इवन नंबर का ही पावर हम रखते चलते हैं, टू फोर सिक्स ऐसे। ऑड होता तो मैं रखता वन थ्री एंड फाइव। आप वीडियो को जाके चेक कर लेना, उसमें आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा। I hope ये भी आपको समझ आ गया होगा। And thank you, wait for the next video.